News18 India.
2024 में 400 पार मतलब जो गारंटी हैट्रिक की प्राइम मिनिस्टर की तरफ से दी गई है, ये करिश्मा हो पाएगा? करिश्मा आप लोग कर पाएंगे या आखिरी बार चौरासी में हुआ था 400 पार? अनुराग जी,
हमने 2014 में कहा था कि एक तरफ देश बेचने वाली कांग्रेस है, दूसरी तरफ ईमानदार चाय बेचने वाले मोदी जी हैं। जनता चुन ले कौन चाहिए। उन्होंने एक अमीर भ्रष्टाचारी देश बेचने वाली कांग्रेस को नकारा, ईमानदार चाय बेचने वाले मोदी जी को चुना था। आज देश बहुत विकास किया है। आज देश से बाहर भी कोई जाता है तो उसको गर्व महसूस होता है जब लोग कहते हैं भारत से आए हो, तो भारत का नाम मान सम्मान से लिया जाता है। अगर हमें भारत को और ऊंचाइयों पर पहुंचाना है और मान सम्मान बढ़ाना है, वर्तमान और भविष्य की पीढ़ियों को एक सशक्त सुंदर विकसित भारत देना है, तो 400 पार करके दिखाना है।
जी, मंदिर निर्माण से ये 400 पार की राह थोड़ी आसान हुई
मंदिर निर्माण वन ऑफ द वर्क है। जैसे मैंने कहा विकास भी विरासत भी, ये हमारा संकल्प था जो हमें पूरा करना ही था। अभी बहुत कुछ करना है। अगर मैं युवाओं की ओर देखूं तो मैं भारत के युवाओं की तरफ देखता हूं तो दूसरी तरफ नरेंद्र मोदी जी को देखता हूं जो टेक्नोलॉजी का उपयोग भी करते हैं। जब मैं वित्त राज्य मंत्री बना, मैंने ये बात पहले भी कई बार कही, तो मोदी जी ने बुलाकर कहा कि हमें स्टार्टअप्स में युवाओं की मदद करनी है ताकि उनके हुनर को हम शिखर तक ले जाने का काम करें। हमने केवल पॉलिसी में बदलाव किया था, कुछ मदद की थी।
जी,
और ये भारत के युवाओं की ताकत मोदी जी कब जानते थे, देखिए कुछ सौ स्टार्टअप्स थी, आज भारत स्टार्टअप इकोसिस्टम में दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा देश बन गया है। एक लाख से ज्यादा स्टार्टअप्स हो गई। ये भारत के युवाओं की उपलब्धि है, ये भारत के युवाओं की उपलब्धि है। इसीलिए एक लाख करोड़ रुपए का बजट रिसर्च एंड इनोवेशन के लिए इस बार रखा है। अब भारत का मैन्युफैक्चरिंग को बल मिले तो एक करोड़ घरों के ऊपर मेक इन इंडिया ही रूफटॉप सोलर प्लांट लगेंगे। 300 यूनिट बिजली आपको मुफ्त में मिलेगी, अठारह हजार रुपये आपकी साल की आमदन होगी।
सोलर पैनल
ऐसे ही दो करोड़ पक्के मकान मिलेंगे तो उससे भी रोजगार मिलेंगे। इन्वेस्टमेंट आपकी और आए एफडीआई बढ़े, उसके लिए और रणनीति तैयार की गई है। तो हर क्षेत्र के लिए कुछ ना कुछ किया गया। साथ ही साथ पिछले साल 10 लाख करोड़ का अगर कैपेक्स था तो इस साल ग्यारह लाख ग्यारह हजार एक सौ ग्यारह करोड़ रुपया आज तक का सबसे बड़ा बजट में प्रावधान आधारभूत ढांचे के लिए किया है। तीन रेल कॉरिडोर बनने वाली हैं।
आपकी अगर एक्सपोर्ट का माल है तो पोर्ट तक ले जाने के लिए कम समय लगे उसके लिए है। आपका माइंस मिनरल्स मान लो स्टील, सीमेंट, कोयला, इसको ढुलाई करनी तो उसके लिए है। तीसरा पैसेंजर्स के लिए जहां पर आपको चालीस हजार बोगीज को भी आधुनिक और आरामदायक बनाया जाएगा, वंदे भारत की तर्ज पर बनाया जाएगा।
जी।
ये सब भविष्य को ध्यान में रखते हुए विकसित भारत बनाने की दिशा में इस बजट को दिया गया है।
नहीं, मैं बार बार राम मंदिर का जिक्र इसलिए कर रहा था क्योंकि बार बार ये परसेप्शन बना दी जाती है कि सत्रह करोड़ मुसलमानों का भरोसा आप लोगों पर से उठ गया है, बकौल ओवैसी, ये मैं नहीं कह रहा हूं। ऑपोजिशन पार्टीज भी कहती है कि मुसलमानों का भरोसा उठ गया है। राम मंदिर के बाद अब काशी की भी बात की जा रही है, काशी का मामला कोर्ट में है, फिर आगे मथुरा की भी बात की जा रही है।
देखिए, अगर सोशल वेलफेयर स्कीम्स जो हम चला रहे हैं वो सेकुलरिज्म का सबसे बड़ा उदाहरण है। ये सामाजिक न्याय की जो कार्यक्रम है ये धर्मनिरपेक्षता का सबसे बड़ा उदाहरण है, क्योंकि जो मैंने गिनाया पक्के मकान, शौचालय, रसोई गैस का सिलेंडर, पानी का कनेक्शन, मुफ्त में दवाई, मुफ्त में अनाज, इसमें किसी की जाति, धर्म, संप्रदाय कुछ नहीं पूछा।
जी।
जिसका हक था उसको हक और न्याय देने का काम मोदी सरकार ने किया है। और जब राम मंदिर भी बना, प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम हुआ, उस दिन गुरुद्वारों के बाहर भी, मस्जिद के बाहर, चर्च के बाहर भी भंडारे लगे थे। तो देश के गांव-गांव के हर मंदिर में भंडारे लगे थे, लोग हलवे बांट रहे थे, कहीं मिठाई बांट रहे थे, कहीं कुछ कर रहा था, भजन कीर्तन चल रहा था। देश को और एकजुट करने का काम किया है तो राम नाम पे भी होने का काम हुआ है।
एक आखिरी सवाल आपसे अनुराग जी, YouTube चैनल्स पर डिजिटल स्ट्राइक की बहुत बात की जाती है, खासकर आपके कार्यकाल में YouTube चैनल्स पर डिजिटल स्ट्राइक बहुत ज्यादा हुई है। क्या रीजन है उसके पीछे, क्यों की जा रही है, और ये क्या फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन पर कोई अटैक की तरह देखना चाहिए, नहीं देखना चाहिए?
देखिए, एक बात तो मैं बिल्कुल स्पष्ट कर दूं, अगर डिजिटल चैनल सबसे ज्यादा कभी बढ़े तो हमारे इन दस वर्षों में बढ़े। और अभिव्यक्ति की आजादी के लिए हम पहले दिन से, जब से हम विपक्ष में थे, कांग्रेस ने देश में इमरजेंसी लगाई, उसके खिलाफ हमारी पार्टी लड़ी, हमारे नेता जेल गए, लाल कृष्ण आडवाणी जी से लेके नरेंद्र मोदी जी तक जेल में गए।
जी।
वही आडवाणी जी जो जेल इमरजेंसी में भी गए, राम मंदिर में भी उनको बहुत कुछ मुकदमा वर्षों तक झेलना पड़ा। आज हमारे प्रिय आडवाणी जी को भारत रत्न देने का काम भी नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने किया है।
जी।
लेकिन मैं फिर वापस आपका डिजिटल चैनल पे जाऊंगा, जो अच्छा काम कर रहा है, जो गांव की खबर को भी राष्ट्रीय खबर बनाने का काम कर रहा है, इससे बड़ा काम कब हुआ?
जी जी।
डिजिटल चैनल के माध्यम से हुआ है। लेकिन अगर कोई देश में हिंसा फैलाने का काम, देश तोड़ने का काम करता है, तो नियमों अनुसार वो चैनल, अगर प्लेटफॉर्म यूट्यूब का है, कोई और प्लेटफॉर्म है, तो स्वयं उसके खिलाफ कार्रवाई भी करता है, कोई कंप्लेंट करता है तो कार्रवाई होती है।
आखिरी एक और सवाल, इतने काम हुए, इतना विकास हुआ, नीतीश जी को वापस लेने की क्या जरूरत थी?
देखिए, बिहार को अगर बचाना है और आगे बढ़ाना है तो कम से कम जंगल राज लालू जी और तेजस्वी जी से बचाना है। 2020 में भी जब विधानसभा का चुनाव हुआ तो एनडीए को वोट मिला, भारतीय जनता पार्टी और जेडीयू को। हमारी सीटें ज्यादा थी, उसके बावजूद नीतीश जी को हमने मुख्यमंत्री बनाया।
सीएम
हमने गठबंधन धर्म ईमानदारी के साथ निभाया।
जी।
बीच में नीतीश जी अगर जेडीयू के साथ चले गए तो उन्होंने वो भी अपना अनुभव देखा, उनको लगा बिहार लुट जाएगा, बिहार में हालात खराब हो गए, इसलिए दुखी होकर उनसे भी और गठबंधन में जो उनके साथ हुआ वो तो वही बयान कर सकते हैं, दोनों से ही जो उनका अनुभव हुआ उसको सीखकर वो वापस आए हैं, बिहार के हित में आए हैं, देश के हित में आए हैं। हमने 2019 में इकट्ठे मिलकर 40 में से उनचालीस सीटें जीती थी, अब की बार 40 की 40 सीटें जीतकर दिखाएंगे।
एक आखिरी सवाल, ऐसे ही अगर अनुभूति उद्धव ठाकरे जी को होती है कि उन्होंने गलत किया, तो उनके लिए भी क्या दरवाजे खुले हैं नीतीश जी की तरह?
देखिए, राजनीति में दरवाजे खुले ही रहते हैं, डिपेंड करता है कि मुद्दे क्या हैं, और राष्ट्र हित से बड़ा हित आपके लिए कुछ नहीं। अगर बिहार का हित उसमें सुधर रहा था, राष्ट्र हित में वो कदम लिया जा सकता था तो लेना ही चाहिए था।
जी।
और भूला भटका कभी वापस आना चाहे तो अगर आप देखिए जो हथियार भी उठाते हैं, मान लीजिए किसी ने आतंकवाद का, अलगाववाद का रास्ता उठाया, सरकारें मौका देती हैं हथियार छोड़ने का और मेन स्ट्रीम में वापस आने का। लोकतंत्र की यही सबसे बड़ी खासियत है।
जी।